हुआ हेलो फ्रेंड्स मैं हो के पीजिंग आप देख रहे हैं मेरे चनल पुड़ोगते पुड़ोगे अगर आप चाहते हैं रोज को नया तो प्लीज मेरे चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जिरू दबाएं ताकि अब तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले तो मै सुचना यह है कि क्लास 12 का न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है सामको साथ बजे प्रॉपर वीडियो आपको मिलती हैं और अगर आउनलाइन नोट्स आपको चाहिए तो मेरे वाट्चप नमबर पर मैसेज करें जिससे आपको क्लास को आपको क्लास प्रॉइड करा जाए च ज़ियाद कीजिये को बहुत आपन कोस्चन है सारणिक बना हुआ है सारलिग में है यक ह Grade 23 चार इस सारनिंग का मान पूंछ रहा है तो हमने आपको बताया था कि टू क्रॉस तू अरथा कोटी 2 की सारनिग है कोटी2 की सारनिग को कैसे ह defenders है सबसे पहले मुख्यऐ विकान के तत्तों को उठाते हैं और माइनस कच्चिन लगा कर दूसरे विकण के तत्तों को उठाकर गुणा कर लेते हैं तो देखे कैसे एक की चार से गुणा करेंगे तो एक की चार से गुणा करेंगे तो कैसे हो जाएगा एक गुणे चार माइनस माइनस तीन गुणें दो तो हमारा अंसर आ जाएगा चार माइनस तीन दू निच्छे माइनस का दो हमारा उत्तर आ गया क्लियर है चलेंगे क्वेश्चन नमबर दो पर बिल्को सिंपल क्वेश्चन है दो चार माइनस पांच माइनस एक फिर से क्या करेंगे मुख्य विकाण के तक्तों को उठाएंगे और गुणा करा लेंगे बीच माइनस लगा कर दूसरे विकाण के तक्तों को उठा कर उठाएंगे तो क्या हो जाएगा हो जाएगा 2 गुड़ें माइनस एक बीच माइनस आ जाएगा 4 गुड़ें माइनस 5 माइनस का 2 और माइनस माइनस प्लस 4 पंचे 20 तो कितना आ जाएगा 18 क्या clear है ठीक है तो ऐसे question number 2 भी हम लोग लगा सकते हैं अब हम लोग चलेंगे question number 3 पर क्या दे रखाएगा एक सारणिक दे रखिये हमको 1 3 7 7 5 9 2 0 दों एक और इस सारणिक कहमान हमसे पूंच रहा है टु देख़े आ जब भी आप सारणिक कहमान निकाले तो हम क्या करेंगे इसका A 3 से विस्तार करेंगे हो तो लखेंगे कि A 3 से अ कि कि विस्तार को में और आड़-3 से विस्तार करेंगे में हमने आपको इंतुड़क्षन में बहुत अच्छत तरीके से s West है था अगर आपने इंट्रोडक्शन की वीडियो नहीं देखिए तो उसको जरूर देख लें अने था फिर आपको confusion बहुत ज़्यादा हो जाएगी और आपको कुछ सब्सक्राइब में नहीं आएगा हमने कहा था विकर्ण पर बैठे हुए तत्तो ऐसे यह positive होते हैं बाकी सारे तत्तो कैसे होते हैं निगेटिव होते हैं तो यहाँ पर हम सबसे पहले जब आर्थरी से विष्टार करेंगे तो हमको यहाँ पर जो दो दिख रहा है यह कैसा होगा positive होगा तो हमने दो लिख लिया अब इससे जाने वाली पन्क्त ऑर स्थम को चिपा लेंगे तो दो से जानने वाला इस्थम यह और पंक्त ऑ लीट yönए ही बेठे क्या वच चा व चुट्चा टीन में किनो से गुणा है तीन गुडे नौ मुख़्चा विकर्ण वाला यह देखिए हैं खें लगेका भी लगे बीच में माइनस और फिर दूसरे विकर्ण की गुणा पांच गुणे साथ के अगला हमको सुने दिख रहा है तो माइनस का सुने आप लिख सकते हैं अब सुने के साथ आपको कुछ करने ज़र नहीं है यही बेनिफिड मिल जाता है फिर अगला तक तो है एक उसका विस चिन प्लस का ए देखोता है जरा इसको साफ करते हैं खिचली जो पक गई है यहां पर ठीक है अब देखिए जब आपने एक उठाया एक से जाने वाला इस्तम यह है पंक्ति यह है इसको छिपा लेंगे और एक की पांच से गुणा कराएंगे माइनस साथ की तीन से गुणा करेंगे पहले म गुड़ें पांच माइनस तीन गुड़ें साथ दो ऐसे तीन नेम सत्ताइस माइनस पांच सत्ते पैंतेस माइनस जीरो खतम हो जाएगा प्लस का वन पांच कम पांच माइनस तीन सत्ते एक के है दो माइनस का आठ प्लस एक माइनस का सोला माइनस का सोला माइनस का सोला आंसर आजाएगा माइनस का बत्तेस तो उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छे सा समझ में आया होगा बढ़ेंगे कोशन नमबर चार पर कोशन नमबर चार में एक सारणिक बनी है चार जीरो एक तीन दो तीन एक दो दो यह सारणिक है और हम क्या करेंगे यहां पर हमको सून ने कहा मिला है सीवन में सून मिला तो हम सीवन से विस्तार करेंगे तो लिगेंगे सीवन से विस्तार सीवन से विस्तार करेंगे तो सबसे पहला तत उठाएंगे चार जो प्लसका होता, इस से जाने वाले, पंक्तियों और इस्थम को छहेपा लेंगे, तो ये लिखा 4, इस कीज़ से गुणा करेंगे, इस कीज़ से गुणा करेंगे, तो 2 गुणे 2 माइनस 3 गुणे 2, अगला तो तो है, प्लसका 0 माइनस का 1, जीरो में एक सेकंड वेट करिएगा जड़ा यह यहां पर हटाते हैं थोड़ा सा हाँ ठीक है यह अगला तो क्या है जिसका सिंबल माइनस का जीरो होता है ठीक है अब जैसे आपको जीरो मिल गया तो कुछ छिपाने की जड़त नहीं है तो जीरो ही आएगा अब उसके अगला तक देखिए सीवन में चार के बाद जीरो जीरो के बाद एक और एक का सिंबल होता प्लस का तो प्लस एक अब इस एक से होकर जाने वाला जाने वाला इस्तम छिपा लेंगे इसकी इससे गुणा करेंगे और इसकी इससे गुणा करेंगे तीन गुणे दो माइनस दो गुणे एक चार दो दूनी चार माइनस तीन दूनी चे प्लस एक तीन दूनी चे माइनस दो एक काम दो चार माइनस दो प्लस का एक छे में से दो गए चार माइनस का आठ प्लस चार तो आंसर आगया माइनस चार क्लियर है तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं कि चलिए चल देते हैं नेक्स्ट कोस्टन पर तो देखिए कोशन नंबर पांच में क्या कह रहा है सारे रिक बनी वी है सेक एक्स टैन एक्स टैन एक्स सेक एक्स सिंपल है कैसे करेंगे पहले मुक्य विक्रण के तत्तो को उठा कर गुणा कर लेंगे माइनस दूसरे विक्रण के तत्तो को उठा कर गुणा कर लेंगे तो sec x इन्टु sec x माइनस 10 x into 10 x sec x, sec x, sec square x हो जाएगा 10 x, 10 x 10 square x हो जाएगा और सेक स्क्वार एक्स माइनस 10 स्क्वार एक्स इकल टू वन होता है तो इस तरीके से कोशन नमर पांच लगा लेंगे बढ़ जाएंगे कोशन नमर च्छे पर कोशन मर च्छे में कुछ पार्ट है पहला और दूसरा दो पार्ट है पहले पार्ट में सारानिक बनी वी है कोश एक्स साइन एक्स माइनस साइन एक्स इन्टू कॉश एक्स अब क्या करेंगे हम लोग इसको कैसे हैल करेंगे तो जैसा कि अभी हमने आपको बताया पिछले कोशन में मुख विकर्ण की तक्तों की गुड़ा करके गुड़ा कर लेंगे तो होजएगा कौस सीक गुड़ा होंगी साइन एक्स एक्स लेकिन माइनस का तो मैने माइनस प्लस हो जाएगा जिसका हमन एक होता है वे इसम उसे question में सारनिक बनी विए है एक स्क्वायर माइनेस एक्स प्लस वन एक्स माइनस वन एक्स प्लस वन एक्स प्लस वन तो देखिए इनकी मल्टिप्लाई करा लेंगे माइनस इनकी मल्टिप्लाई गुणा करा लेंगे तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स प्लस वन की गुणा हो जाएगी एक्स प्लस वन से माइनस x plus 1 into x minus 1 x plus 1 common मिल ला है हमको तो बच्चा क्या x square minus x plus 1 यहां बच्चा minus x plus 1 तो आ जाएगा x plus 1 bracket में x square minus 2x plus 2 अंदर घुड़ा करा सकते हैं लोग क्या बन जाएगा x cube minus 2x square plus का 2x plus का x square minus का 2x plus का 2 minus का 2x plus का 2x कर जाएगा x cube minus x square plus का 2 यह हमारे पास आंसर आ गया और भी तरीके थे cube बना कर भी हम लोग उसको लगा सकते हैं आगे बढ़ जाते हैं कोशन नमर साथ पर कोशन नमर साथ देखिए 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 अब कैसे हल करेंगे मुक्य विकर्ण के तत्तों के गुणा कर लेंगे पहले साइन टैन इंटू कोश असी माइनस कोश टैन इंटू साइनस सी और यह माइनस का लेडिय होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा अब हमारे पास फॉर्मूला होता है साइन ए प्लस बी का साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन भी है यह फॉर्मूला यहाँ पर हम लोग क्या करने जा रहे है हैं अप्लाई करने जा रहे हैं तो साइन ए कॉस बी प्लस कॉस से साइन भी लिखा हुआ है यह इसको हम लिख सकते हैं साइन ए प्लस बी टेन प्लस एटी है तो हो जाएगा साइन नभे डिग्री एंगे साइन नभे का मान एक होता है तो इस तरीके से हम लोगों ने कोशन नमबर साथ लगा लिया रहे हैं चलेंगे कोशन नमबर आठ पर बहुत अच्छा कोशन है वन जिरो जिरो तीन पाई बटे दस कोश तीन पाई बटे दस साइन तीन पाई बटे दस यहाँ हो जाएगा टू पाई बटे दस साइन टू पाई बटे दस कोश टू पाई बटे दस देखिए सबसे ज्यादा जीरो हमको सीवन में दिख रहे हैं क्योंकि कोट तीन का सारणिक हमारे पास है तो हम सीवन से विस्तार करेंगे लिखेंगे सीवन से विस्तार करने पर तो सीवन से विस्तार करेंगे तो एक ऐसे रहेगा एक से जाने वाली पंक्ति और इस्तम को छिपा लेंगे कॉस तीन पाई गुणे बटे दस इंटो कॉस तो पाई बटे दस माइनस साइन तीन पाई बटे दस इंटो कॉस सॉरी इंटो साइन टू पाई बटे दस ये कैसे हुआ है अब जो सारणिक आपको दिख रहे है उसमें हम लोग कर लेते हैं माइनस दूसरे विकन के तक्तों की गुणा कर लेते हैं क्लियर है कि अब देखिए अगला तक्तों हमारा क्या है क्योंकि सीवन से विस्तार कर रहे तो अगला तक्तों अब माइनस 0 प्लस 0 तो गया वो जाएंगे पूरे ब्रेकेट की एक से गुड़ा करेंगे तो कॉस्ट 3 पाई बटे 10 इंटू कॉस्ट 2 पाई बटे 10 माइनस साइन 3 पाई बटे 10 इंटू साइन 2 पाई बटे 10 हमारे पास सुत्र होता है सुत्र क्या है कॉस्ट A प्लस B का सुत्र होता है कॉस्ट A इंटू कॉस्ट B माइनस साइन इंटू साइन बी बढ़ जाएंगे तो हमारे पास आजाएगा कॉस्ट A प्लस B तीन पाई बटे 10 दो पाई बटे 10 कॉस्ट पाई बटे 10 अर्थाथ कॉस्ट पाई बटे दो और कॉस्ट पाई बटे दो का मान जीरो होता है कॉस्ट 90 का मान सोनने प्लेयर है तो इस तरीके से हम लोग कॉस्ट नमबर 8 को लगा सकते हैं उमीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझने आ गया होगा अगर मेरा बता हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब अवस्ट कर ले आज की क्लास में रखते हैं इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में आगे के प्रस्णों के साथ थैंक यू फॉर वाचिंग